नमस्कार, अभी अभी इग्नू की ओर से हॉल टिकट जारी कर दिया गया है, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, Indira Gandhi National Open University hall ticket December 2020 term end examination. तो दिसंबर 2020 टर्म एंड एग्जामिनेशन के लिए आपका हॉल टिकट जारी कर दिया गया है और उसके साथ साथ इग्नू ने सभी स्टूडेंट को प्रमोट कर दिया है। आप जैसा कि जानते हैं कि इग्नू की ओर से ये बोला गया था कि आपको प्रमोशन के लिए फॉर्म भराया जाएगा, तो इग्नू की ओर से अब कोई भी फॉर्म नहीं भराया जाएगा, आपको डायरेक्ट प्रमोशन मिल गया है। सो आप इस वीडियो में हम बात करेंगे कि किस तरह से आपको डायरेक्ट प्रमोशन मिल गया है उसके लिए। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि यहाँ पर आप नाइन डिजिट का इनरोलमेंट नंबर, इसके बाद प्रोग्राम सेलेक्ट कीजिए, इसके बाद सबमिट करके आप अपना पहले हॉल टिकट को डाउनलोड कर लीजिए। आपको उसी हॉल टिकट में मिल जाएगा कि ये किस तरह से आपको प्रमोट किया गया है उसके लिए। तो उससे पहले इस तरह का मेरा चैनल है, आप इस तरह के चैनल पर आके, ये मेरा चैनल है, इस पर आके आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि इस तरह का आपको इन्फॉर्मेशनल वीडियो मिल सके इस चैनल पे। तो अब हम बात कर लेते हैं कि किस तरह से आपको प्रमोट किया गया है। तो अभी ये 28 जनवरी 21 को ये हॉल टिकट जारी कर दिया गया है, तो आप पहले डाउनलोड कर लीजिए अपना हॉल टिकट। तो हमने पहले हॉल टिकट को डाउनलोड कर रखा है, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इन स्टूडेंट को डाउनलोड करके रखा है। तो जो भी जो भी ये यहाँ पे प्रोग्राम दिया गया है, मतलब आपके इस तरह का जो बॉक्स होगा, इसमें जो आपको जो भी प्रोग्राम दिया हो दिया गया होगा उसमें आपको एग्जाम देना पड़ेगा। मतलब ये जो बॉक्स दिया गया है, वो जितने भी बॉक्स में आपका प्रोग्राम है उन सभी प्रोग्राम को आपको एग्जाम देना पड़ेगा। और यहाँ पर जो भी आपको प्रोग्राम दिया गया है, जो रेड कलर का लिखा हुआ है, इसके नीचे जो भी आपको प्रोग्राम दिया गया है उन सभी प्रोग्राम में आपको प्रमोट कर दिया गया है। तो आप यहाँ पर सीधा सीधा समझ सकते हैं कि जो भी ये बॉक्स में प्रोग्राम लिखा हुआ है उनको एग्जाम देना है, और यहाँ पर रेड कलर के नीचे जो भी आपका लिखा हुआ है, जो भी कोर्स लिखा हुआ है, उन सभी कोर्स में आपको प्रमोट कर दिया गया है। आइए हम बताते हैं कि ये किस तरह से आपको प्रमोट किया गया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको साफ तौर पर देखने को मिल जाएगा। तो जैसे ही आप इस लिंक पर क्लिक कीजिएगा तो आपका जो है पुराना वाला जो है नोटिफिकेशन ये खुल जाएगा, प्रमोशन का फॉर्म जो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो भी आपका जो है प्रमोशन के लिए फॉर्म जारी किया गया था कि इग्नू स्टूडेंट को प्रमोट किया जाएगा, ये 10 दिसंबर 2020 को जारी किया गया था। तो आप इस तरह का जो लिंक है इस पर आप क्लिक क्लिक कीजिएगा तो आपका जो है उस तरह का फॉर्म ओपन हो जाएगा। तो आइए हम जानते हैं कि ये किस तरह से आपको प्रमोट किया गया। तो यहाँ पर साफ तौर पर लिखा हुआ है कि एग्जेम्प्टेड from appearing in TET December 2020 as per notification date दस बारह twenty twenty four following courses. यहाँ पर लिखा हुआ है कि ये दस बारह दो हज़ार बीस को जो नोटिफिकेशन जारी किया गया था प्रमोशन के लिए जो नोटिफिकेशन जारी किया गया था, मतलब जो इस तरह का जो इस पर जैसे आप क्लिक कीजिएगा तो आपको इस तरह से जो इंटरफेस खुलेगा, जो ये नोटिस जारी किया गया था, तो इसमें सभी स्टूडेंट को बोला गया था कि ये प्रमोट किया जाएगा। और कौन से स्टूडेंट को, जो फाइनल ईयर के स्टूडेंट है उनको प्रमोट नहीं किया जाएगा, जो इंटरमीडिएट सेमेस्टर के स्टूडेंट है उनको ही प्रमोट किया जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एमबीए हो गया, इसके बाद एमसीए, बीसीए, यहाँ पर जो भी कोर्स लिखा हुआ है उन सभी स्टूडेंट को प्रमोट किया जाएगा, वो भी फाइनल ईयर के नहीं, जो इंटरमीडिएट सेमेस्टर के स्टूडेंट है उनको। तो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है सो आप समझ समझ लीजिए। यहाँ पर लिखा हुआ है कि जो जो दस बारह दो हज़ार बीस जो वो फॉर्म जारी किया गया था उसके लिए आपको प्रमोट कर दिया गया है वही फॉर्म के रिलेटेड। सो आप देख सकते हैं जो आपका ये कोर्स लिखा हुआ है इसमें इन सभी कोर्स में आपको प्रमोट कर दिया गया है और इस कोर्स में आपको एग्ज़ाम देना पड़ेगा। तो सबसे पहले आप हॉल टिकट को डाउनलोड कीजिए और हॉल टिकट जैसे आप डाउनलोड कीजिएगा तो आपको खुद ही पता चल जाएगा कि आपको किसमें आपको प्रमोशन मिला है और किसमें आपको एग्ज़ाम देना है। तो हमने कितना बार बता दिया कि आपको जो है ये जो बॉक्स में लिखा हुआ है उसमें आपको एग्ज़ाम देना पड़ेगा और रेड कलर के नीचे जो लिखा हुआ है, जो ये कोर्स दिया हुआ है, इसमें आपको प्रमोशन मिल जाएगा। और ये प्रमोशन किस तरह से मिलेगा अब हम बताते हैं। अभी जो आप एग्ज़ाम दीजिएगा, समझ में आया, जो अभी जो इस कोर्स में आप एग्ज़ाम दीजिएगा, जितने भी आपके बॉक्स में कोर्स है उन सभी कोर्स में जब आप एग्ज़ाम दीजिएगा उसका 50% मतलब 50% मार्क्स, और जो आपने आपने जो इस कोर्स को जो प्रमोशन के लिए जो यहाँ पर लिखा हुआ है कोर्स, इस कोर्स में आपने असाइनमेंट को सबमिट किया होगा, तो असाइनमेंट के सबमिट किया होगा उसका जो 50% होगा और इसका जो पचास परसेंट होगा, ये दोनों को मार्क्स के मिला के आपको प्रमोशन दे दिया जाएगा। मतलब आप अगर असाइनमेंट्स में अच्छा मार्क्स ला रहे हैं और यहाँ पर आप जो एग्ज़ाम दीजिएगा उसमें भी आप अच्छा मार्क्स ला रहे हैं तो दोनों का पचास पचास परसेंट आपको ऐड होगा और इसके बाद आपको इस कोर्स में प्रमोशन मिल जाएगा। उम्मीद है कि आपको ये क्लियरली आपको समझ में आ गया होगा। अगर नहीं समझ में आया तो फिर भी हमको आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। तो बस इस वीडियो में इतना ही था। वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट कीजिए। बस इस वीडियो में इतना ही।